नमस्कार, मैं अभिषेक आनंद और आप देख रहे हैं News4Nation. प्यार में ना जाने कितने प्रेमी और प्रेमिकाओं को अपनी इश्क की बलि देनी पड़ी है। इश्क की बलि तो दे दी दे दी जाती है परिवार के दबाव में, लेकिन उन यादों की बलि कैसे देंगे? ऐसा ही एक मामला हमारे सामने आ रहा है, जहां एक प्रेमिका ने शादी के बाद कुछ ऐसा किया कि पूरे परिवार के लोग स्तब्ध रह गए। अब क्या है पूरा मामला, आइए आपको बताते हैं। इश्क नहीं आसा, बस इतना समझ लीजिए, आग का दरिया है, डूब के जाना है। प्यार का होना जितना आसान नहीं होता, उससे कठिन होता है उसे भूलना। कहाँ आसान होता है स्मृतियों का झाझा मिटाना। प्यार के दौरान हुई छोटी से छोटी घटना भी आपको टीसते रहती है, उसे कहाँ भूल पाते हैं हम। अच्छी बुरी आश्चर्यजनक स्वाभाविक हर घटनाएं यादों की शूल बन जाती है। भले ही प्यार 25 साल पहले ही क्यों ना हुआ हो, लेकिन उस दौरान एक एक बात स्मृति में रहती है। प्यार लोग शादी के बाद भी कहाँ भूल पाते हैं। कई बार तो इस कारण शादीशुदा जिंदगी नर्क नर्क तक बन जाती है। ऐसा ही एक मामला हमारे सामने आ रहा है। लड़की ने अपने प्यार को याद रखने के लिए बेटे के नाम ही प्रेमी के नाम पर रख दिया। पाँच साल तक तो यह राज छुपा रहा, लेकिन बात निकलेगी तो दूर तक तो ज़रूर जाएगी। पति को इस बात का पता चला तो उसके होश उड़ गए। इसके बाद शख्स ने सोशल मीडिया पर अपनी कहानी शेयर की। पति ने बताया कि वह अपनी पत्नी के साथ खरीदारी के लिए गया था, तभी उनकी भेंट पत्नी की पुरानी सहेली से हो गई। उसने लिखा है कि मेरी पत्नी की सहेली ने पूछा कि क्या उनके बच्चे हैं। पत्नी ने शर्मिंदगी से कहा कि एक बेटा है। वहीं जब महिला ने बच्चे का नाम पूछा तो मेरी पत्नी हिचकिचाने लग गई। शख्स ने कहा कि तभी मैंने उसे अपने बेटे का नाम बता दिया। बेटे का नाम सुनते ही महिला के चेहरे पर एक अजीब सा भाव आ गया। उसने कहा कि तुम्हारा मतलब अपने पूर्व प्रेमी जैसा है, जिससे उसे अपनी पत्नी पर शक हुआ।
पति को दुख हुआ कि उसकी पत्नी ने अपने बेटे का नाम अपने प्रेमी के नाम पर रखा है। शख्स ने आगे कहा, हमारे बेटे का नाम इतना अनोखा है कि मैं कभी भी उसी नाम वाले किसी दूसरे व्यक्ति से नहीं मिला। अब वह मुझसे इस बारे में बात करने से इनकार कर रही है। मुझे लगता है कि मेरे साथ धोखा हुआ है और मैं उससे नफरत करता हूँ। ऐसा लगता है जैसे मेरे दिमाग में कोई स्विच चालू हो गया है और मैं उससे पहले जैसा नहीं देख सकता। शख्स ने आगे कहा कि मैंने एक दिन अपनी पत्नी से पूछा कि अगर मैं अपने पूर्व प्रेमिका के नाम पर बेटी का नाम रखता तो उसे कैसा लगता। उसने तुरंत वह नाम रखने से इनकार कर दिया। इस शख्स ने कहा कि जब मैंने नाम पर चर्चा की तो मुझे नहीं पता था कि यह उसके पूर्व प्रेमी का नाम है। पति ने बताया कि मैं अपनी पत्नी के इस कृत्य से हैरान हूं और खुद बीमार महसूस करने लगा हूं। पति ने बताया कि बातों ही बातों में मैंने जब अपनी पत्नी से पूछा कि क्या तुम अब भी उससे प्यार करती हो, तो उसने हाँ कहा। मुझे लगा कि बेटे का नाम पूर्व प्रेमी के नाम पर रखने की बात सिर्फ मेरी बीवी जानती थी, लेकिन इस बारे में उसके माँ-बाप, परिवार और दोस्त भी जानते थे। अब मैं अपने बेटे का नाम बदलना चाहता हूं तो वो इससे भी इनकार कर रही है। लोग शख्स के इस पोस्ट पर जमकर कमेंट कर रहे हैं। कुछ लोग उसे अपनी पत्नी से अलग हो जाने की सलाह भी दे रहे हैं, तो कुछ लोग अपनी खुद की कहानी बयान कर रहे हैं। कहते हैं कि प्यार के दौरान महसूस की गई चीज़ें आपके द्वारा पहले महसूस की गई किसी भी चीज़ के विपरीत होता है। इसका कि किस तरह से यादों की बलि चढ़ाने प्रेमिका असमर्थ रही अपने यादों का बलि चढ़ाने में और प्रेमी के नाम पे ही अपने बेटे का नाम रख दिया। फिलहाल इस अपडेट में इतना ही। और भी खबरों के लिए जुड़े रहिएगा News4Nation के साथ।